Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे phillips carbon के क्वार्टर फोर्थ के रिजल्ट के बारे में, किस तरीके से इसके जो है रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं और आगे आपको किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक पे देखने को मिल सकता है। अगर बात करते हैं और यहाँ पे बेसिकली आप ये बार ये वाले जो रिजल्ट है ना, एक बार ये देखें तो यहाँ पे एक चीज ये देखने को मिल रही है कि इस बार का ये जो क्वार्टर गया है, इनकम के हिसाब से अगर देखेंगे तो इनकम जरूर जो है बढ़ती हुई दिखी है प्रीवियस क्वार्टर के अकॉर्डिंगली और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर के अकॉर्डिंगली भी जो है इनकम एक अच्छी खासी बढ़ती हुई दिख रही है। और यहाँ पे अगर F Y twenty one to F Y twenty two भी अगर देखेंगे तो वहां उसके हिसाब से भी देखेंगे तो इनकम में एक जोरदार जो है उछाल देखने को मिल रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो देखने को जो मिल रही है, जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल जो बढ़ता हुआ दिख रहा है, जो मटेरियल की जो कॉस्ट है, रॉ मटेरियल की जो कॉस्ट है जो बढ़ती हुई दिख रही है, कुछ एक्सपेंसेस ज़्यादा जो बढ़ते हुए दिख रहे हैं, तो उन सबको देखा जाए तो कंपनी जो है प्रॉफिट उतना करने में जो है कैपेबल नहीं हो पा रही है। इनकम जरूर बढ़ रही है ईयर ऑन ईयर, अगर क्वार्टरली बेसिस पे देखेंगे या F Y twenty one to F Y twenty two देखेंगे, इनकम जरूर बढ़ रही है, लेकिन प्रॉफिट जो है उतना सस्टेन नहीं हो पा रहा है, क्योंकि मटेरियल की कॉस्ट, जो रॉ मटेरियल की जो कॉस्ट है या कुछ और जो अदर खर्चे हैं वो ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे अगर आप ये वाला प्रॉफिट देखेंगे इस क्वार्टर का, तो जस्ट ओनली अट्ठासी करोड़ के आसपास का प्रॉफिट रह गया है, जबकि प्रीवियस ईयर में इस क्वार्टर के अंदर जो प्रॉफिट आया था वो आया था 127 करोड़ के आसपास। अब एफ वाई ट्वेंटी वन के हिसाब से देखो तो 313 करोड़ का प्रॉफिट था, जो एफ वाई ट्वेंटी टू के अंदर इनका जो प्रॉफिट आया वो आया करीब 426 करोड़ के आसपास का। तो अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर देखेंगे तो प्रॉफिट जरूर जो है इंक्रीज होता हुआ दिखा है, करीब करीब 35% के आसपास का जो है प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, 35%। लेकिन ये वाला क्वार्टर जिस तरीके से जाता हुआ दिखा है, अगर इसी तरीके के अगर नेक्स्ट क्वार्टर्स अगर आते हुए दिखे, मान के चलो अगर आप एक एवरेज अगर निकाल के रखो कि एक क्वार्टर के अंदर कंपनी अगर 100 करोड़ के आसपास का अगर प्रॉफिट करती है, हालांकि इसमें तो 90 करोड़ के आसपास का ही हुआ है, अगर आप एक एवरेज अगर निकाल के चलो कि अगर कंपनी 100 करोड़ के आसपास का अगर प्रॉफिट करती है तो आप देख सकते हैं कि इस वाला, ये वाला जो रिजल्ट जो आया एफ वाई ट्वेंटी टू का, इसको भी जो है सरपास नहीं कर पाएगी। बेसिकली ये करीब 426 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आया है, 100 करोड़ का प्रॉफिट अगर वो एक क्वार्टर के अंदर करेगी तो कंप्लीटली 400 करोड़ का प्रॉफिट जो है कंपनी कहीं ना कहीं कर पाएगी। होपफुली ये वाला ईयर अगर अच्छा जाता है एफ वाई ट्वेंटी थ्री, और अगर कुछ और चीजें जो है कंपनी इंक्लूड करती हुई दिखती है या नया प्रोडक्शन जो है इनका शुरू होता है या कुछ अगर ऐसी चीजें होती हैं खुदा ना खास्ता, तो वो तो चीज बहुत ही बढ़िया रहेगी। लेकिन फिलहाल के हिसाब से अगर इस वाले क्वार्टरली रिजल्ट के हिसाब से अगर एवरेज निकाला जाए प्रॉफिट का, तो कोई ज्यादा मतलब ऑप्टिमिस्टिक रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है। और यहाँ पे अगर बात करते हैं कार्बन ब्लैक पे ही बेसिकली प्रेशर है, पावर वाला जो सेगमेंट है वो तो ईयर ऑन ईयर के हिसाब से ठीक काम किया है, और F Y twenty one to F Y twenty two जो है उसमें ग्रोथ ही देखने को मिल रही है पावर वाले सेगमेंट के अंदर। कार्बन ब्लैक वाला जो सेगमेंट है वो कहीं ना कहीं जो है लड़खड़ा रहा है। अब यहाँ पे मैं आपके सामने एक चीज और रख दूं, क्योंकि इनका जो जो लाइफ टाइम हाई का जो इनका जो रिजल्ट रहा है, जो प्रॉफिट रहा है, वो मैं एक बार आपके सामने जो है रखना चाहूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्मॉल कैप कंपनी है और डिविडेंड यील्ड हालांकि इसकी बहुत अच्छी है 3.10 के आसपास की और 1 की जो है फेस वैल्यू है। यहाँ पे आप एक बार ना प्रॉफिट देखें, बेसिकली आप ये देख सकते हैं कि इनका जो लाइफ टाइम का जो प्रॉफिट जो रहा है, सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट इनका जो रहा है वो रहा है हाईएस्ट प्रॉफिट 2019 के अंदर 382 करोड़ के आसपास का। लेकिन अब की बार जो कंपनी ने जो प्रॉफिट जो पोस्ट किया है 400 करोड़ के ऊपर जो है प्रॉफिट पोस्ट किया है, 426 करोड़ के आसपास का जो है प्रॉफिट पोस्ट किया है, तो इनको तो जो है सरपास करता हुआ दिखा है। पिछले 5 साल का जो प्रॉफिट है उनको तो जो है सरपास करता हुआ दिख रहा है। स्टॉक उस तरीके से अभी परफॉर्म भी नहीं किया है। मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में थोड़ा प्रेशर और देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आने वाले 6 महीने या 12 महीने थोड़ा सा और जो है इस बार प्रॉफिटेबिलिटी पे थोड़ा बहुत प्रेशर और देखने को मिल सकता है। इसीलिए कहीं ना कहीं चाल जो है स्टॉक के अंदर देखने को अभी नहीं मिल पा रही है। ग्रोथ बेसिकली कहाँ से आएगी? नेक्स्ट क्वार्टर का जो है अगर रिजल्ट अच्छा आता है, 100 प्लस का अगर रिजल्ट आता है, वो कहीं ना कहीं जो है ट्रिगर करता हुआ नजर आएगा। अदरवाइज मुझे नहीं लगता है कि स्टॉक जो है बहुत जल्दी ऊपर जाने वाला है। बेसिकली फिर ये हो सकता है कि 120, 130, 140, 150 तक जरूर जाता हुआ दिखे, लेकिन बहुत ज्यादा रैली, बहुत ज्यादा तेजी इस स्टॉक के अंदर मुमकिन थोड़ा कम ही लग रही है। इस तरीके चार्ट पैटर्न अगर वो अगर इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो ठीक ठाक शेयर होल्डिंग पैटर्न बेसिकली बना हुआ है। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज ये भी देखें कि प्रमोटर्स ने भी अपनी होल्डिंग को जो है डिक्रीज किया है बेसिकली, तो ये चीज भी जो है आप एक बार ध्यान में रखें। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। यहाँ पे एक बार चार्ट पैटर्न और आप देख लें, रिजल्ट ठीक है एफ वाई ट्वेंटी वन के हिसाब से एफ वाई ट्वेंटी टू का प्रॉफिटेबिलिटी या अगर आप देखें कहीं ना कहीं इनका जो इनकम है वो बढ़िया है, ठीक है, लेकिन प्रेशर इस ये वाला क्वार्टर जिस तरीके से परफॉर्म किया है वो कहीं ना कहीं जो है सस्टेनेबिलिटी देखने को नहीं मिल पा रही है। हालांकि ठीक है, अब कॉस्ट जो है ज्यादा आ रही है, आगे ये किस तरीके से जो है कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन करेंगे, किस तरीके से जो है अपने जो रॉ मटेरियल है वो कॉस्ट को जो, जो है ये कस्टमर्स तक कैसे जो है सरपास करेंगे, ये देखने वाली बात होगी। अदरवाइज थोड़ा सा प्रॉब्लम जरूर जो है रह सकती है अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो। यहाँ पे चार्ट पैटर्न अगर जैसा जो बना हुआ है इनका, मैं आपके सामने जो है चार्ट पैटर्न बेसिकली रखता हूँ। अभी तक देख सकते हैं अपने लाइफ टाइम हाई को इसने ब्रेक नहीं किया है, जो लाइफ टाइम हाई इसका जो लगा था उसको अभी तक जो है ये ब्रेक नहीं कर पाया है। जबकि यहाँ पे अगर देखें तो प्रॉफिटेबिलिटी पिछले 5 साल के अकॉर्डिंगली जो है हाई पे चल रही है। यहाँ पे एक चीज और आप देखें कि ये दो हजार, दो हजार बाईस के अंदर इसका, 2021 के अंदर इसका जो लो रहा है वो रहा है करीब 85 रुपीज के आसपास का, और इसने जो हाई लगाया है वो लगा है एक सौ उनतालीस रुपए के आसपास। लेकिन आप ये देखें कि यहाँ पे अभी तक इस वाले हाई को भी स्टॉक ब्रेक नहीं कर पाया है, करीब करीब अच्छा खासा टाइम हो चुका है। तो अभी तो रिसेंटली यही हाई जो है ब्रेक नहीं हुआ, जो रिसेंटली जो हाई लगा है। और ऊपर से आप देख सकते हैं अप्रैल वाली कैंडल के अंदर अच्छा खासा प्रेशर जो है बना हुआ है इसके अंदर। हालांकि लेकिन मेरे को यहाँ पे एक चीज ये देखने को मिल रही है कि परफॉर्म चार्ट अभी बिल्कुल नहीं कर पा रहा है, प्रॉब्लम अभी भी इसके अंदर जो है बनी हुई है प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से, और अभी आने वाला टाइम थोड़ा सा और जो है प्रेशर आ सकता है आने वाले टाइम में, तो कहीं ना कहीं एक अंडर परफॉर्म जो है ये स्टॉक कर सकता है आने वाले तीन महीने या छह महीने के लिए। और नेक्स्ट क्वार्टर जो है ट्रिगर रहेगा, अगर वो भी जो है इनका प्रॉफिट अगर हंड्रेड के अंदर में अगर आता है तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्टॉक यहीं के यहीं थोड़ा बहुत ऊपर नीचे घूम सकता है। तो कुछ समय के लिए मेरे हिसाब से इसको जो है अवॉइड भी बिल्कुल किया जा सकता है। फ्रेश बाइंग मेरे हिसाब से ना भी करेंगे तब भी चलेगा। और यहाँ पे अगर होल्ड करना है तो नीचे के स्टॉप लॉस आप बिल्कुल मेंटेन कर लें 61.8% की रेजिस्टेंस का। ये वाली अगर सपोर्ट अगर ब्रेक अगर होती है एक सौ पांच रुपए की, मेरे हिसाब से कुछ समय के लिए निकल भी जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाद में जो है इसको जो है बाई कर लेना, लेकिन कुछ समय के लिए निकल जाओ, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, क्योंकि यहाँ से अगर नीचे जाएगा तो और जो है तेज और ज्यादा जो है इसके अंदर, अ, जो बिकवाली है और भी जो है बैठ सकती है इसके अंदर। हालांकि ठीक है, रिजल्ट ऑप्टिमिस्टिक आए हैं, ठीक ठाक रिजल्ट आए हैं, ग्रोथ दिख रही है रिजल्ट के हिसाब से, लेकिन आने वाला एफ वाई ट्वेंटी थ्री कैसा रहेगा ये कहीं ना कहीं जो है प्रेशर आता हुआ दिख रहा है, जिस तरीके का ये वाला जो है क्वार्टर जाता हुआ दिखा है। हालांकि और भी कंपनीज में जो है अब आने वाले टाइम में कैसी जो है कंपनी के जो है रिजल्ट आते हैं वो देखने वाली बात होगी, लेकिन यहाँ पे जो है कंपनी उस तरीके की जो परफॉर्मेंस है उसको मेंटेन जो है नहीं कर पाई है, तो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है इस स्टॉक में जो है पैसा लगाना शॉर्ट टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए कहीं कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, जब भी आपको और नीचे मिले बिल्कुल आप जो है एवरेज करके चलें, शॉर्ट में थोड़ा सा रिस्की हो सकता है ये स्टॉक। अपना भी एनाला-, अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद इस स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। चार्ट में अभी कोई ऐसी खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रही है। Thank you for watching this video.